दोस्तों, आपके फ़ोन में ये जो Google Dialer होता है, ये वाला डायलर जिस पे आप क्लिक करके किसी को कॉल करते हैं, आप इस पे अगर fingerprint lock लगाना चाहते हैं कि जब ये खोले तो आपसे फिंगरप्रिंट मांगे, बाद में ये खुले, ये कैसे करेंगे? इसके लिए आप जाइए अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे की ओर स्क्रॉल करिए। नीचे की ओर स्क्रॉल करते ही एक ऐप्स का ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पर क्लिक करिए। उस पर क्लिक करने के बाद आपको ऐप लॉक का एक ऑप्शन दिखाएगा, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करते ही आपसे फिंगरप्रिंट मांगेगा या फिर पासवर्ड भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। तो फिर आप यहाँ पे जो भी आपका पासवर्ड हो वो डाल दीजिए, ओके। तो फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, पासवर्ड अगर आपने अभी तक सेट नहीं किया है तो फिर आपको वहां पे सेट करने को कहेगा, ओके। तो आप वहीं पे इजीली सेट कर दीजिएगा। उसके बाद आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा जहां पे आपको ऐप्स की लिस्ट दिखा रहा होगा। आपको क्या करना है, यहां पर फोन नाम का एक ऐप होगा, वो ढूंढना है, ठीक है। तो चलिए हम ढूंढ लेते हैं यहाँ पे फोन नाम का ऐप, ठीक है। ये रहा फोन नाम का ऐप। आपको नहीं मिल रहा, आप ऊपर लिख करके भी सर्च कर सकते हैं। जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको दिखा देगा ये। आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे इसके सामने ये जो आपको दिख रहा है, आपको इसको क्लिक करके ऑन कर देना, मतलब इसका ऐप लॉक ऑन कर देना है। ऐप लॉक ऑन करने के बाद ऊपर सेटिंग्स का आइकन दिखेगा, इस पर क्लिक करिएगा। और यहाँ पे अगर फिंगरप्रिंट अनलॉक आपके में बंद है इस टाइप से, तो आप सिंपली यहाँ पे इसको क्लिक करिएगा ऑन करने के लिए, अपना फिंगरप्रिंट वेरीफाई करिएगा। उसके बाद आपका यहाँ पर जो है ये ऑन हो जाएगा। और अब जब भी आप अपने फ़ोन में ये फ़ोन ऐप खोलेंगे तो आपसे मांगेगा फिंगरप्रिंट। अब जैसे ही आप अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पर डालेंगे तो ये खुल जाएगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोज देखने के लिए।